कहता है ये charge having E upon M equal to ten की पावर एट। अगर अगर हम लोग पास इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करें तो एक चार्ज पार्टिकल है जिसका ई एम अपान एम की वैल्यू टेन की पावर एट दिया हुआ है and velocity vector velocity magnitude में दिया हुआ थ्री इंटू टेन की पावर फाइव प्यारे बच्चों। तो अब कहता है यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू भी दी हुई है पॉइंट थ्री टेस्ला। कहता है थीटा जो है मैग्नेटिक फील्ड और velocity वेक्टर के बीच एंगल थीटा थर्टी डिग्री है, तो रेडियस ऑफ द कर्वेचर, अब जो रेडियस बनेगा वो कर्वेचर आप पढ़े होगे ऐसे सिचुएशन में, ऐसे सिचुएशन में क्या होता है कि अगर मान लो आ, हमारा मैग्नेटिक फील्ड इधर है, magnetic field along the X axis है और चार्ज पार्टिकल को मैग्नेटिक फील्ड से velocity v से थीटा डिग्री पर रिलीज कर देते हैं, तो ऐसे सिचुएशन में क्या होता है, चार्ज पार्टिकल कैसे मूव करता है, इस velocity के दो कंपोनेंट कर देते हैं, v cos थीटा इधर आ जाएगा जो कि velocity along x axis होगा, और ये वाली जो कंपोनेंट हो जाएगी velocity along the y axis वो आ जाएगी v sin थीटा। तो v sin theta, v cos theta की वजह से x एक्सिस में तो ये वाली x एक्सिस में फोर्स लगेगा ही नहीं, ये जो velocity है वो मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल चला गया तो इसकी वजह से इस पे फोर्स जीरो लगेगा। बट ये वाली जो कंपोनेंट velocity है वो तो मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर है ना भाई, तो मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर तो इसकी वजह से तो फोर्स लगेगा, और जब इसकी वजह से फोर्स लगेगा तो वो मैक्सिमम फोर्स लगता है, और उसकी डायरेक्शन कैसे होगी यार, velocity इधर है, बी इधर है, तो बी क्रॉस बी बोर्ड के अंदर, मतलब जैसे ऐसे छोड़ोगे तो चार्ज पार्टिकल बोर्ड के अंदर जाएगा इसकी वजह से, लेकिन इस चार्ज पार्टिकल की वजह से, इस velocity की वजह से आगे भी तो जाएगा, तो अंदर भी जाएगा और आगे भी जाएगा, कुल मिला के इस तरह से हेलिकल पाथ में मूव करेगा, कुछ ऐसा इसका पाथ होगा, अंदर भी जाएगा आगे भी जाएगा, हेलिकल पाथ, ठीक है। तो अब ये जो हेलिकल पाथ में बना एक ये वाला जो सर्कल बन रहा है हेलिकल पाथ में, ऐसे velocity v ऊपर है, मैग्नेटिक फील्ड इधर है, तो v क्रॉस बी फोर्स इधर लगा, तो जैसे मैं ऐसे छोड़ूंगा velocity से ऐसे छोड़ूंगा मैग्नेटिक फील्ड तो ऐसे जाएगा ऐसे, तो ये जो सर्कल बना, ये जो यहाँ पे जो सर्कल बना ये वाला, इस सर्कल की जो रेडियस है वो हमें कैलकुलेट करनी है, रेडियस। अब जो velocity, ये जो velocity आ रही है सर्कुलर पाथ में वो तो velocity v y है, ठीक है। तो रेडियस ऑफ सर्कुलर पाथ का हमें फार्मूला पहले से ही याद है, जनरल फार्मूला क्या होता है हमें पहले याद है, M V over Q B होता है। तो यहाँ पर velocity, velocity जो v आ जाएगी वो तो वी वाई के इक्वल हो जाएगी, तो यहाँ पर रेडियस जो बनेगा वो बनेगा एम बी साइन थीटा और दैट इज क्यू बी, ये वाला, ये रेडियस का फार्मूला बन गया।
नहीं तो डिराइव कर लो सेंटीपीटल फोर्स से, नहीं याद है तो। ठीक है, अब इसमें सभी में वैल्यू रख दो, तो सभी में, सभी में अगर इसमें वैल्यू रखोगे तो रेडियस आर की जो वैल्यू यहाँ से दिखेगी हमें, चलो निकाल लेते हैं रेडियस आर की वैल्यू, क्यू अपान एम, तो क्यू अपान एम टेन की पावर एट हो गया, और velocity आपको पहले से दिया हुआ थ्री इंटू टेन की पावर फाइव और multiplied by sine thirty one by two, और मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू पहले से है पॉइंट थ्री टेस्ला। अब यही हमारा सोल्यूशन होगा, इसको सॉल्व कर लिया जाए। और साइन थर्टी वन बाई टू आ गया, तो थ्री ने थ्री को कनेक्ट कर दिया और टेन से मल्टीप्लाई कर दिया, और टेन से नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो पॉइंट खत्म हो जाएगा, ठीक है, और ये, ये कट जाएगा, इसको फाइव टाइम्स आ जाएगा, तो ये आ जाएगा फाइव, इधर बच गया, और मल्टीप्लाइड बाई टेन की पावर फाइव, इधर टेन की पावर थ्री, टेन की पावर थ्री मीटर आ जाएगा। तो हमें सेंटीमीटर में दिया है, मतलब टेन की पावर माइनस टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये आ जाएगा, ये आ जाएगा फाइव इंटू टेन की पावर माइनस वन सेंटीमीटर, मतलब पॉइंट फाइव सेंटीमीटर इसका सोल्यूशन है। तो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर मतलब हम लोगों का बच्चों बी ऑप्शन सही है। क्लियर है सब कुछ? चलो कोई भी डाउट।